Welcome to online study success. तो आज हम लोग इस बात करने वाले हैं साइंस से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है किसी भी कंपटीशन एग्जाम जिसमें साइंस से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज के पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा हाइड्रोजन का आइसोटोप है? तो आपके ऑप्शन दिए गए हैं चार ऑप्शन, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम और ऊपर के सभी। तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ऊपर के सभी जो दिया गया है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम में सभी जो है हाइड्रोजन का आइसोटोप है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु विखंडन प्रतिक्रिया के दौरान जो ऊर्जा उत्पन्न होता है उसका प्रयोग किसमें किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बिजली बनाने में। परमाणु विखंडन प्रतिक्रिया के दौरान जब ऊर्जा उत्पन्न होता है तो उसका प्रयोग बिजली घर में बिजली बनाने के लिए किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, तो इनमें से कौन गैसों के प्रसरण का एक उदाहरण है? प्रसरण मतलब होता है फैलना, तो गैसों का फैलने का उदाहरण क्या है? खाने की खुशबू, अगरबत्ती की खुशबू, इत्र की महक या फिर इनमें से सभी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका उपयुक्त सभी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, तो निम्न में से किसमें अधिक ताप है? बर्फ में, उबलते पानी में, भाप में या फिर इनमें से सभी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा भाप में। भाप में जो है इन सबसे अधिक ताप होता है, क्योंकि भाप में जो है ऊष्मा के साथ साथ जो होता है इसका गुप्त ऊष्मा भी इसमें छिपा होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, तो इनमें से कौन महामारी और स्थानिक दोनों प्रकार की बीमारी है? तो इसका आपका ऑप्शन दिया गया है, एक में टाइफाइड, बी में हैजा, सी में पोलियो, डी में खसरा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा हैजा, आपका ऑप्शन नंबर बी। हैजा एक ऐसा बीमारी है जो महामारी और स्थानिक दोनों प्रकार की बीमारी कहलाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, तो निम्न में से कौन सा ग्राफेन के बारे में सही नहीं है? तो ग्राफेन के बारे में कौन सा सही नहीं है? तो ऑप्शन नंबर बी जो है three di dimensional structure graphene के बारे में सही नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, तो रेजिन क्या है? रेजिन जो है क्या है? तो ऑप्शन दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर एक में है बहुलक, ऑप्शन नंबर बी में वायरस, सी में मालवेयर और डी में सर्च इंजन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रेजिन क्या है? एक मैलवेयर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, तो ली फाई के लिए गलत कथन कौन सा है? ली फाई के लिए गलत कथन कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा कि यह जो है एक वायर कनेक्शन है, ये जो है इसका गलत है आंसर। इसका सही हो जाएगा कि यह एक प्रकाश आधारित संचार प्रणाली है, यह बाईडायरेक्शनल संचार पर आधारित है और रेडियो आवृत्ति संकेतों का उपयोग भी इससे ली-फाई से किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस। तो सबसे बड़ा अणु कौन सा है जो मानव तन का एक हिस्सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा क्रोमोसोम वन, जो सबसे बड़ा अणु है और मानव तन का एक हिस्सा है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो पहले प्रकाश की गति को किसने मापा था? तो प्रकाश की गति को सबसे पहले मापे थे ओ लॉस रोमर ने। ओ लॉस रोमर ने, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह। तो गिरगिट रंग क्यों बदलता है? तो गिरगिट का रंग बदलने का कारण है कि ये ऑप्शन नंबर बी होगा इसका कि गर्मी प्रबंधन के लिए वह जो है रंग बदलते रहता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह। के के इकाई से क्या मापने का प्रयोग किया जाता है? तो के मतलब हो गया यहाँ पे केल्विन। केल्विन इकाई से क्या मापा जाता है? तो तापमान, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह। तो विटामिन बी वन के कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो ऑप्शन दिया गया है आपका रिकेटस, रतौंधी, रक्ताल्पा और बेरी बेरी। तो इसका सही जवाब होगा आपका option number D beri beri. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। तो राइनो वायरस की जगह बनता है, किस जगह पे जो है राइनो वायरस होता है? तो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे आम जुकाम, सिर दर्द, कफ या फिर घुटनों में दर्द। तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर एक, आम जुकाम में जो है राइनो वायरस बनता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह। तो निम्नलिखित में से किसे स्टार क्वीन नेबुला के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका सही जवाब होगा आपका मेसियर सिक्सटीन। इसको जो है स्टार क्वीन नेबुला के रूप में भी जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। तो कितना कुल ऑक्सीजन और रक्त शरीर में मस्तिष्क द्वारा इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर एक, बीस परसेंट जो है ऑक्सीजन और रक्त शरीर में मस्तिष्क द्वारा उपयोग किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह। तो मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो सबसे छोटी हड्डी जो है स्टेपीज हो जाती है, ऑप्शन नंबर बी, जो कि कान में पाया जाता है। सबसे छोटी हड्डी कान में पाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस। तो मात्र दो उत्तक कौन से है जो खून से ऑक्सीजन प्राप्त नहीं करते हैं? तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर एक जो है इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, उंगलियां और नाक। ए जो है खून से ऑक्सीजन प्राप्त नहीं करता है, नाक तो जो है डायरेक्ट ऑक्सीजन लेता है बाहर से, और उंगलियां भी हवा के संपर्क में रहता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस कि आँख का कौन सा भाग आँख के रंग को निर्धारित करता है? तो आँख के रंग को निर्धारित करने का काम आपको ऑप्शन दिया है पुतली, आइरिस, कॉर्निया और आईलिड। तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, आइरिस जो है वो आँख के रंग को निर्धारित करता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।